Welcome to second school. देखो बच्चों, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.4। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है। आज मैं फर्स्ट क्वेश्चन से करवाऊंगी आपको। Solve the following pair of linear equation by elimination method and substitution method. हमें क्या करना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है दो मेथड से। एक तो फर्स्ट पहले हम करेंगे एलिमिनेशन मेथड से and second one is substitution method. Elimination method से पहले मैंने आपको सॉल्व करना नहीं बताया, सब्सटीट्यूशन मेथड से बताया है। तो पहले एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना बताऊंगी आपको। X plus y is equal to five और सेकंड इक्वेशन क्या है मेरे पास, two x minus three y is equal to four. Elimination method में क्या होता है, एलिमिनेशन मेथड में एलिमिनेशन मेथड में हमारा होता है कि हम एक कोई भी इक्वेशन है, जैसे फर्स्ट है और सेकंड है, किसी भी इक्वेशन को, जैसे यहाँ पे x plus y is equal to five है, नीचे वाले में है two x minus three y is equal to four. तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को मैं नीचे वाले से कोई भी वेरिएबल एक सेम बनाना होता है, या x बना दो या y बना दो, उसके बाद उनको कैंसिल आउट करना होता है। तो फर्स्ट में क्या है, x plus y is equal to five. तो अगर मैं इसको फर्स्ट इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा टू एक्स टू एक्स दोनों सेम बन जाएगा और एलिमिनेट होकर मेरा आंसर आ जाएगा। तो multiply <clears throat> multiply equation one by two, two से मल्टीप्लाई करूंगी तो two x plus y is equal to two into five, तो two x plus two y is equal to ten. ये इक्वेशन आ गई मेरे पास थर्ड, ये इक्वेशन बन गई। अब देखो सेकंड और थर्ड में अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो <clears throat> from equation second and third क्या होगा मेरे पास, two x minus three y is equal to four है and two x plus two y is equal to ten है। तो यहाँ पे मैं सब्ट्रैक्ट करूँगी थर्ड इक्वेशन को सेकंड में से, ठीक है। Subtract equation third by second, second में से सब्ट्रैक्ट करूँगी तो क्या आएगा, two x minus three y is equal to four, two x plus two y is equal to ten. तो क्या आ जाएगा, प्लस का है माइनस, प्लस का है माइनस, प्लस का है माइनस, कैंसिल हो जाएगा। माइनस का थ्री वाई और माइनस का टू वाई क्या आ जाएगा, माइनस का फाइव वाई और माइनस का सिक्स, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, सिक्स बाई फाइव। अब मैं इसकी वैल्यू पुट करूँगी <clears throat> Put the value of y in equation one, किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो। तो x plus y is equal to मेरे पास क्या है five, x plus six by five is equal to five, x is equal to five minus six by five, five by one, LCM five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स एक्स, तो ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स कितना होता है नाइनटीन बाई फाइव। तो यहाँ पे मेरी एक्स और वाई की वैल्यू आ गई मेरे पास, एक्स की वैल्यू मेरे पास आ गई है nineteen by five and Y की वैल्यू आ गई मेरे पास सिक्स बाई फाइव। अब इन दोनों इक्वेशन को हम वेरीफाई करने के लिए वेरीफाई करना है तो इसको वैल्यू पुट कर कर देख लो, nineteen by five plus six by five is equal to five, तो <clears throat> डिनोमिनेटर सेम है तो LCM five six is equal to five, twenty five by five is equal to five, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव इक्वल आ गया मेरा फाइव के। ठीक है, ये चीज़ आ गई, वेरीफाई हो गया मेरा। नेक्स्ट क्या है, हम इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से भी करके बताना है, इसको दूसरी इक्वेशन से भी वेरीफाई कर सकते हो आप। अब क्या है मेरे पास सब्सटीट्यूशन मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड से भी इसको क्या करना है, सोल्व करके बताना है। सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करके बताऊंगी तो कैसे होगा, x plus y is equal to five है मेरा और two x minus three y is equal to four है। सब्सटीट्यूशन मेथड में क्या होता है मेरा, एक में से अगर y की वैल्यू या x की वैल्यू निकाल के सेकंड में पुट करते हैं। तो मान लो इक्वेशन फर्स्ट है और इक्वेशन सेकंड है, इसमें से क्या करूँगी, x plus y is equal to five है तो x की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी फाइव माइनस वाई। ये मेरे पास थर्ड इक्वेशन आ गई। <clears throat> Put the value of x in equation two में पुट करूँगी तो क्या आएगा मेरे पास two, five minus y minus three y is equal to four, two five ज़ा ten minus two y minus three y is equal to four, तो टेन माइनस का टू वाई और माइनस का थ्री वाई कितना हो जाएगा माइनस का five y is equal to four, तो माइनस का five y is equal to four minus ten, तो माइनस का five y is equal to four minus ten minus six, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, <clears throat> six by five y value आ जाएगी मेरे पास। नेक्स्ट क्या है, अब देखो put the value of, put the value of y in equation one में पुट करके देखेंगे तो x plus y is equal to five, x plus six by five is equal to five, x is equal to five minus six by five, तो एलसीएम ले लेंगे फाइव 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 ज़ा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स, तो x is equal to nineteen आएगा, नाइनटीन और सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है तो नाइनटीन बाई फाइव। तो ये मेरे पास क्या आ गया है, इसका आंसर आ गया है। पहला पहला मेरा क्या था, एलिमिनेशन मेथड से था। एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है कि दोनों इक्वेशन को सेम बना के हम कट करते हैं, और सब्स्टिट्यूशन में मेथड में क्या होता है, एक की वैल्यू निकाल के हम दूसरी इक्वेशन में जस्ट पुट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट सॉरी पार्ट देखो, three x plus y, three x plus four y is equal to ten है मेरे पास, two x minus two y is equal to मेरे पास है टू। सबसे पहले बच्चों क्या करेंगे हम, एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड से करेंगे। एलिमिनेशन, एलिमिनेशन मेथड से करेंगे तो कैसे करेंगे, एलिमिनेशन मेथड से क्या करेंगे तो हम इसको इन दोनों को सेम बनाना है, मतलब ये दोनों वेरिएबल x या y में से मैं किसको मल्टीप्लाई करूं, या तो फर्स्ट इक्वेशन में या सेकंड इक्वेशन में, किसी भी इक्वेशन में कि मेरा एक वैल्यू निगलेक्ट हो जाए। तो देखो फर्स्ट इक्वेशन ये है मेरे पास, सेकंड ये है, तो मैं सेकंड को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरा फोर वाई आ जाएगा, ऊपर वाले इक्वेशन में भी फोर वाई है तो four y four y cancel हो जाएगा। आपको अगर ऐसे नहीं पता तो आप ऐसे करो, फर्स्ट वेरिएबल को पकड़ लो, अगर x है थ्री एक्स है तो इसको टू एक्स टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू एक्स है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, कैसे भी कर सकते हो। क्या है, multiply, multiply equation two by two से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two x minus two y is equal to two, तो four x minus four y is equal to four, ये इक्वेशन आ गई मेरे पास थर्ड। ठीक है, थर्ड इक्वेशन आ गई और ऊपर इक्वेशन थी फर्स्ट। <clears throat> तो subtract equation third from first, first में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास, three x plus four y is equal to ten, four x minus four y is equal to four, minus minus cancel हो जाएगा, seven x is equal to fourteen, x is equal to fourteen by seven, seven two ज़ा फोर्टीन, एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास टू। अब put the value, put the value of x in equation two में पुट कर दो या किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो आप। तो two x minus two y is equal to two, two into two minus two y is equal to two, four minus two y is equal to two, minus two y is equal to two minus four, तो minus two y is equal to two minus four कितना होता है, माइनस टू, तो टू से टू कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, two by two is equal to y is equal to आ गया मेरे पास वन। वाई की वैल्यू यहाँ पे मेरे पास क्या आ गई है, <clears throat> वन आ गई है। उसके बाद क्या करेंगे हम, इसको वेरीफाई करना चाहते हो तो वेरीफाई कर सकते हो। वेरीफाई करने के लिए क्या होता है, वेरीफाई करने के लिए आप किसी भी इक्वेशन में वेरीफाई करना है आपको, मान लो किसी भी इक्वेशन में आप वैल्यू पुट करके इसको वेरीफाई कर सकते हो। जैसे क्या है, आ, कौन सी इक्वेशन में two x two x minus two y is equal to two, यहाँ पे मेरी एक्स की वैल्यू क्या है two, two into two minus y की वैल्यू क्या है one is equal to two, तो four minus two is equal to two और two is equal to two, hence prove हो गया, ये वेरीफाई हो गया यहाँ से मेरा। अब नेक्स्ट मेथड कौन सा है, सब्सटीट्यूशन मेथड। सब्सटीट्यूशन मेथड से करूँगी मैं इसको, कैसे करना है सब्सटीट्यूशन मेथड से, सब्सटीट्यूशन मेथड से करना है तो three x plus four y is equal to ten, two x minus two y is equal to मेरा था टू, तो यहाँ से टू एक्स की वैल्यू निकाल लो, two plus two y, x की वैल्यू निकाल लो two plus two y by में टू एक्स, टू कॉमन ले सकते हैं इसमें, वन प्लस वाई बाई में टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक्स सॉरी एक्स क्या आ जाएगा मेरे पास, एक्स क्या आ गया मेरे पास वन प्लस वाई, तो इसको इक्वेशन वन में पुट कर दूंगी मैं एक्स की value, put the value of x in equation first, तो three one plus y plus four y is equal to ten, three plus three y plus four y is equal to ten, three plus seven y is equal to ten, seven y is equal to ten minus three, seven y is equal to seven, y is equal to seven by seven, तो y की वैल्यू यहाँ पे मेरी क्या आ गई है, वन आ गई है, ठीक है। और x की वैल्यू क्या है, वन प्लस वाई, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, वन प्लस वन, यहाँ पे आ जाएगी x की वैल्यू मेरे पास टू। तो ऐसे हो जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है, बिल्कुल इजी है, सिंपल क्या है, एलिमिनेशन मेथड में तो हमें एक इक्वेशन को मतलब एल सब्ट्रैक्ट करके कैंसिल आउट करना होता है, दो वेरिएबल होता है एक्स और वाई। सब्स्टिट्यूशन में क्या होता है, किसी भी एक इक्वेशन में से एक की वैल्यू निकाल के दूसरे में पुट करनी होती है बस। अब देखो इसी का थर्ड पार्ट देख लो, फर्स्ट का थर्ड पार्ट क्या है, three x minus five y minus four is equal to zero, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं three x minus five y is equal to four, nine x is equal to two y plus seven, तो क्या है nine x minus two y is equal to seven. ये मेरे पास इक्वेशन वन आ गई, ये मेरे पास इक्वेशन क्या आ गई है, टू आ गई है। एलिमिनेशन मेथड से करना है तो क्या करेंगे हम, फर्स्ट को मल्टीप्लाई कर दूंगी क्योंकि मेरे पास क्या है सेकंड में नाइन एक्स है, फर्स्ट में थ्री एक्स है, तो क्या करूँगी मल्टीप्लाई Equation one by three से मल्टीप्लाई कर दूंगी तो three, three x minus five y four multiply three, तो थ्री थ्री ज़ा nine x minus fifteen y is equal to twelve. ठीक है, अब देखो ये मेरे पास इक्वेशन आ गई, यहाँ पे इक्वेशन आ गई मेरे पास थर्ड। तो subtract equation two from three, three में से सब्ट्रैक्ट करनी है तो nine x minus fifteen y is equal to twelve है, nine x minus two y is equal to seven है। सब्ट्रैक्ट करेंगे साइन चेंज हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा, माइनस का फिफ्टीन और प्लस का टू वाई कितना हो जाएगा, माइनस का थर्टीन वाई, और प्लस का ट्वेल्व और माइनस का सेवन कितना हो जाएगा, फाइव। तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस फाइव बाई थर्टीन। ये मेरी आ गई यहाँ से वाई की वैल्यू। <clears throat> वाई की वैल्यू आ गई है तो पुट द वैल्यू ऑफ, किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हो, put the value of y in equation first में पुट कर दो चाहे, three x minus five minus five by thirteen is equal to है फोर, तो three x plus twenty five by thirteen is equal to four, तो three x four minus twenty five by thirteen, तो थर्टीन एलसीएम आ जाएगा। थर्टीन फोर ज़ा कितना होता है, <clears throat> थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर ज़ा three fifty two minus twenty five, three x, three x is equal to fifty two में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे सेवन, फोर में से ट्वेंटी सेवन अपॉन में थर्टीन, तो एक्स क्या आ जाएगा twenty seven upon thirteen into one by three, तो थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी नाइन बाई थर्टीन। ये वैल्यू आ गई मेरे पास, एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास, वाई की वैल्यू आ गई। इसको वेरीफाई कर सकते हो, अगर वेरीफाई करना है तो। वेरीफाई कैसे करेंगे इसको, वेरीफाई करना है तो लास्ट में देखो इसकी क्या वैल्यू है, three x minus five y, three x minus five y is equal to four है, तो थ्री मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू क्या निकाली है मैंने, nine by thirteen, nine by thirteen minus five into y की वैल्यू क्या निकाली है मैंने, माइनस फाइव बाई थर्टीन, ठीक है, इज इक्वल टू फोर। तो twenty seven by thirteen minus minus plus twenty five by thirteen is equal to four, तो थर्टीन एलसीएम ले लेंगे, twenty seven plus twenty five is equal to four, seven और five twelve, two four upon thirteen is equal to four, thirteen four ज़ा fifty two, four is equal to four. ये मेरा हो गया यहाँ से वेरीफाई। <clears throat> इसको मैं अगर एलिमिनेशन मेथड से करूँ तो एलिमिनेशन मेथड से करेंगे हम इसको। अब एलिमिनेशन मेथड से करने के लिए क्या करूँगी मैं, एलिमिनेशन मेथड से, सॉरी सब्सटीट्यूशन मेथड से करेंगे हम, क्योंकि एलिमिनेशन मेथड से मैंने कर दिया ना पहले, अब मैं सब्सटीट्यूशन मेथड से करूँगी इसको। सब्सटीट्यूशन मेथड में क्या है, किसी एक में से x की वैल्यू निकाल के उसको सेकंड में पुट करना है। तो सब्सटीट्यूशन मेथड क्या है, सब्सटीट्यूशन मेथड में क्या है, इक्वेशन क्या है मेरे पास, एक बार थोड़ा सा इक्वेशन है मेरे पास three x minus five y, three x minus five y is equal to four and second one is nine x minus two y is equal to seven. ये मेरे पास इक्वेशन है। अब क्या करूँगी मैं, फर्स्ट इक्वेशन मान लो थ्री एक्स है, इसकी एक्स की वैल्यू निकालूंगी four plus five y, x is equal to आ जाएगा one by three four plus five y. ये पुट कर दूंगी मैं इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड। तो put the value of x in, put the value of x in equation two में पुट कर दूंगी मैं, ठीक है। इक्वेशन टू क्या है, नाइन वन बाई थ्री, तो four plus five y by में three minus two y is equal to seven है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, अंदर मल्टीप्लाई करूँगी, थ्री की फोर से मल्टीप्लाई करूँगी ट्वेल्व प्लस थ्री फाइव ज़ा fifteen y minus two y is equal to seven. तो twelve fifteen y minus two y कितना होता है, प्लस का thirteen y is equal to seven. Thirteen y is equal to क्या है, सेवन माइनस ट्वेल्व, तो thirteen y is equal to क्या आ जाएगा, सेवन माइनस ट्वेल्व क्या होता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है तो माइनस फाइव, तो y is equal to आ जाएगा माइनस फाइव बाई थर्टीन। ये मेरी y की वैल्यू आ गई। अब x की वैल्यू निकालनी है तो put the value of y in equation second, किसी भी इक्वेशन में फर्स्ट में पुट कर लो आप, three x minus five minus five by thirteen is equal to four, five five ज़ा twenty five, twenty five by thirteen is equal to four, three x is equal to four minus twenty five by thirteen, thirteen LCM ले लो, थर्टीन फोर ज़ा fifty two minus twenty five, three x, three x, fifty two में से ट्वेंटी फाइव माइनस करोगे कितना आएगा सेवन, फोर में से two, twenty seven upon thirteen, x, x is equal to आ जाएगा मेरा यहाँ पे एक्स, सॉरी यहाँ थोड़ा सा स्पेस कम है, twenty seven upon thirteen into one by three, three nine ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा मेरा नाइन बाई थर्टीन, ठीक है। ये मेरी एक्स और वाई की यहाँ पे वैल्यू आ गई है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट पार्ट क्या है मेरा, अब नेक्स्ट पार्ट को आप कर सकते हो, अगर नहीं कर सकते हो तो मैं करवा देती हूँ। फोर्थ पार्ट क्या है, X by two plus two y by three is equal to minus one. एक मेरे पास ये इक्वेशन है, पहले तो इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो। इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा मेरे पास, सिक्स। तो three x plus four y is equal to minus one, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, three x plus four y is equal to minus six. ये इक्वेशन मेरे पास बन गई है फर्स्ट। सेकंड क्या है, x minus y by three is equal to three, तो एलसीएम ले लेंगे three, three x minus y is equal to three, तो three x minus y is equal to cross multiply करूँगी नाइन, ये मेरे पास इक्वेशन बन गई है सेकंड। तो इसको सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि फर्स्ट इक्वेशन में क्या है थ्री एक्स और सेकंड में भी क्या है थ्री एक्स। सब्ट्रैक्ट क्या मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमें क्या है वेरिएबल में पहले ही थ्री एक्स और थ्री एक्स आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम वन में से क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करा कर देंगे, क्योंकि हमारा क्या होता है हम मल्टीप्लाई तब करते हैं जब हमारे वेरिएबल्स में क्या हो, सेम वेरिएबल ना हो। अब फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में हमारा three x three x same variable बन रहा है तो सिंपली हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो three x plus four y is equal to six minus six है यहाँ पे, three x minus y is equal to nine है। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस माइनस वाली जगह क्या आ जाएगा, प्लस माइनस प्लस वाली जगह माइनस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा five y is equal to minus fifteen, y is equal to five multiply में है तो इधर आके क्या हो जाएगा ये डिवाइड में हो जाएगा, तो फाइव वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास माइनस थ्री। अब इस वाई की वैल्यू को मैं फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर सकते एक्स की वैल्यू निकाल दूंगी। Put the value of y in equation one, equation one में पुट करूंगी तो क्या आएगा three x plus four y is equal to minus six, तो three x plus four minus three value है वाई की माइनस सिक्स, तो three x minus twelve is equal to minus six, तो three x is equal to minus six plus का ट्वेल्व हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस का प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस को माइनस का सिक्स प्लस का ट्वेल्व क्या आ जाएगा प्लस का सिक्स, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री मल्टीप्लाई में x के साथ तो इधर आके क्या हो जाएगा वो डिवाइड में, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी यहाँ पे टू और y की वैल्यू आ गई है मेरे पास यहाँ पे माइनस थ्री। तो ये हो गया मेरा इससे। अगर आप इसको वेरीफाई करना चाहते हो तो वेरीफाई कर सकते हो। वेरीफाई करने के लिए क्या करना है आपको, <clears throat> सिंपली जो वैल्यू आई है three x minus y is equal to nine है मेरे पास, तो three into two minus minus three is equal to nine, तो थ्री टू ज़ा six plus three is equal to nine, nine is equal to nine. Verify भी कर सकते हो आप इसको ऐसे। अब देखो एलिमिनेशन मेथड कर, सब्सटीट्यूशन मेथड से निकालेंगे अब इसको।
सेम बच्चों सेम मेथड है, जैसे फर्स्ट पार्ट बिल्कुल सबसे इजी क्वेश्चन यही है, इनमें कुछ नहीं करना, आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। सब्स्टिट्यूशन में तो क्या करना है, दोनों इक्वेशन में से एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल के सेकंड में पुट करना है। ऐसे फर्स्ट में क्या होता है, सेम वेरिएबल बना के उनको सब्ट्रैक्ट करना होता है जस्ट। इसमें देखो फर्स्ट इक्वेशन क्या है मेरे पास, three x plus three x plus four y is equal to six है और माइनस सिक्स है सॉरी, और सेकंड में क्या है, three x minus y is equal to मेरे पास क्या है नाइन, ये चीज़ है। तो इसमें से क्या है, मैं किसी में से एक की वैल्यू निकाल के, जैसे मान लो मेरे पास सेकंड इक्वेशन है, यहाँ पे बच्चों माइनस सिक्स आएगा, ठीक है, फर्स्ट है सेकंड है, मैं सेकंड में से मान लो मैं वैल्यू निकाल देती हूँ एक्स की, three x is equal to क्या आ जाएगा नाइन प्लस वाई, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगा नाइन प्लस वाई बाई में थ्री, तो इसको वैल्यू को मैं फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दूंगी, ये मेरे पास सिक्स है यहाँ पे, put the value of x in equation first, equation first में पुट करूंगी तो three nine plus y upon में three plus four y is equal to minus six, three से थ्री कैंसिल हो जाएगा, nine plus y plus four y is equal to minus six, तो nine plus five y is equal to minus six, ठीक है, तो five y is equal to minus six minus nine, तो five y is equal to minus fifteen, y की वैल्यू क्या आ गई minus fifteen by five, five three ज़ा फिफ्टीन, वाई की वैल्यू यहाँ पे मेरी क्या आ गई माइनस थ्री, ये मेरी वाई की वैल्यू आ गई, इसको एक्स में पुट करूँगी तो एक्स वाली ये है नाइन प्लस का वाई है तो माइनस का थ्री बाई में थ्री, तो x nine minus three by में थ्री, तो एक्स है नाइन माइनस थ्री क्या है सिक्स, सिक्स बाई थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो एक्स की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई टू, ये मेरे पास एक्स और वाई की वैल्यू आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे पास, सेकंड क्वेश्चन है from the pair of linear equation the following problem find their solution if they exist by elimination method. क्या है, from the pair of linear equation, linear equation से हमें पहले लीनियर इक्वेशन बनानी है, उसके बाद एलिमिनेशन मेथड लगा के उसने स्पेशली बोला है, अगर नहीं बोला है तो आप किसी भी मेथड से कर रहे हो कर सकते हो, सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी निकाल सकते हो और एलिमिनेशन मेथड से भी निकाला। अगर उसने स्पेसिफाई किया हुआ है कि आपको एलिमिनेशन मेथड ही लगाना है तो आप वही मेथड लगाओगे, अदरवाइज आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा रॉन्ग हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट क्या है, if we add one to the numerator and subtract one from the denominator, वो बोल रहा है कोई भी एक फ्रैक्शनल वैल्यू है, अगर उसमें से वन न्यूमरेटर में ऐड करूं मैं और वन सब्ट्रैक्ट करूं डिनोमिनेटर में से, तो fraction reduce to one, fraction reduce होकर मेरा पास क्या हो जाएगा one. It becomes half if we only add one to denominator, ये बोल रहा है कि ये हाफ हो जाएगा अगर सिर्फ मैं डिनोमिनेटर में वन ऐड कर दूं, तो व्हाट इज फ्रैक्शन, हमें उस फ्रैक्शन की वैल्यू को निकालना है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, सिंपल है बच्चों, देखो कोई भी मैंने फ्रैक्शन वैल्यू होती है, जैसे मान लो एक्स बाई वाई है, कोई भी फ्रैक्शनल वैल्यू है, तो क्या करा है, if we add one to the numerator, one add करूँ मैं, एक्स प्लस वन ऐड कर दिया मैंने इसमें from the denominator and subtract कर दूं मैं, डिनोमिनेटर में से वन सब्ट्रैक्ट कर दूं तो वाई माइनस वन आ जाएगा, तो मेरे पास फ्रैक्शन क्या बचेगा, वन ये आएगा, ये बोला उसने। सेकंड इक्वेशन में क्या बोला हुआ है देखो इधर, ये है मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन बना, बनाई है उसने। सेकंड बोल रहा है वो कि अगर मैं डिनोमिनेटर में सिर्फ वन ऐड कर दूं, न्यूमरेटर सेम रहने दूं, डिनोमिनेटर में क्या कर दूं मैं वन ऐड कर दूं, तो मेरा फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। बस ये दो इक्वेशन है, इनको आपको सोल्व करके एलिमिनेशन मेथड से ये इसको आपको सोल्व करना है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x फर्स्ट में देखो x plus one is equal to y minus one आ जाएगा, y को इधर ले जाऊँ x माइनस वाई माइनस का वन और माइनस का वन, तो x माइनस वाई माइनस का वन माइनस का वन माइनस का टू, ये मेरे पास इक्वेशन बन गई थर्ड। ऐसे ही अगर इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ इन दोनों की तो two x is equal to क्या आएगा मेरे पास, वाई प्लस वन, तो two x minus y is equal to क्या बन रहा है मेरे पास, वन। ये मेरे पास फोर्थ इक्वेशन बन गई। अब देखो इक्वेशन थर्ड और फोर्थ में से अगर वाई वाई दोनों सेम है तो हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपली हम अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारी एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। तो subtract equation fourth from third में से सब्ट्रैक्ट करूंगी मैं, तो क्या आएगा, x minus y is equal to minus two और two x minus y is equal to one. Subtract करूंगी तो क्या आएगा, प्लस की जगह माइनस, माइनस की जगह प्लस, माइनस, प्लस का वन एक्स और माइनस का टू एक्स क्या हो जाएगा मेरे पास, माइनस का एक्स, माइनस का टू माइनस का वन क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे मेरी क्या आ गई, एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ गई मेरे पास थ्री, थ्री आ गई। अब देखो x minus y is equal to क्या है मेरे पास, माइनस टू, एक्स की वैल्यू मैं थ्री पुट करूंगी तो three minus y is equal to minus two, तो minus y is equal to minus two और माइनस थ्री, तो minus y is equal to minus five, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, y is equal to क्या आ जाएगा मेरे पास, फाइव। तो यहाँ पे मेरा फ्रैक्शन क्या बन जाएगा, अगर मैं फ्रैक्शन बनाऊँ, फ्रैक्शन क्या होता है, एक्स बाई वाई वाला फॉर्म में होता है ना, तो एक्स क्या है मेरे पास थ्री, वाई क्या है मेरे पास फाइव, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा थ्री बाई फाइव मेरा फ्रैक्शनल वैल्यू आ गई। और इसको वेरीफाई भी कर सकते हो, अगर आपको वेरीफाई करना है तो वेरीफाई कैसे करेंगे, अगर आपको इसको वेरीफाई करना है तो इसको वेरीफाई कर लो। आ, क्या इक्वेशन है मेरे पास, आ, कोई भी इक्वेशन ले लो, आ, जैसे x minus y, x minus y is equal to minus two है, तो मेरी x की वैल्यू क्या आई है थ्री, y की वैल्यू क्या आई है फाइव, तो माइनस टू, तो three minus five minus two is equal to minus two, hence proof. ये वेरीफाई हो गया कि मेरे पास माइनस टू माइनस टू के इक्वल आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, सेम क्या है, <clears throat> five year ago Noori was thrice as old as Sonu. पाँच साल पहले है जो नूरी है वो थ्राइस है, तीन गुना है सोनू की एज की। Ten year later Noori will be twice, दस साल बाद में वो क्या हो जाएगी, उसकी ट्वाइस हो जाएगी, as old as Sonu. How old are Noori and Sonu की, सोनू और नूरी क्या है, कितनी ओल्ड है। तो फर्स्ट क्या करेंगे, प्रेजेंट एज मान लेंगे हम। <clears throat> किसी भी क्वेश्चन को करते हैं तो पहले प्रेजेंट एज मान लेते हैं। Let present age of Noori कितनी है, मान लो एक्स है, और सोनी की कितनी है, सोनू की सॉरी वाई। तो five year ago, five year ago पहले क्या है, फाइव ईयर एगो, पाँच साल पहले क्या है, पाँच साल पहले की बात है तो एक्स माइनस फाइव हो जाएगा। नूरी वाज थ्राइस, थ्राइस मतलब तीन गुना है सोनू की, वाई माइनस फाइव, ठीक है, ये इक्वेशन होगी। तो x minus five is equal to three y minus fifteen, y वाले इधर ले आऊंगी, एक्स माइनस का थ्री वाई माइनस का फिफ्टीन प्लस का फाइव, तो x minus three y minus का फिफ्टीन प्लस का फाइव क्या हो जाएगा, माइनस का टेन। ये मेरे पास इक्वेशन बन गई है वन। सेकेंड इक्वेशन देखो, ten year later, ten years later क्या है, टेन ईयर्स लेटर मतलब नूरी क्या हो जाएगी, एक्स प्लस टेन हो जाएगी, और वो क्या हो जाएगी, वाई प्लस टेन। नूरी क्या है, ट्वाइस है उसका, तो ट्वाइस का टू आ जाएगा, तो एक्स प्लस टेन। आपको बस इक्वेशन बनानी आनी चाहिए, अगर आपको इक्वेशन बनानी आ गई तो आप आगे इजीली सोल्व कर सकते हो, आगे सब में कुछ भी नहीं है। टू वाई प्लस ट्वेंटी, तो x minus two y is equal to twenty minus ten, तो x minus two y is equal to आ गया मेरे पास टेन। ये सेकंड इक्वेशन आ गई, ठीक है। एलिमिनेशन से मेथड से करना है, एक्स एक्स सेम है तो subtract, subtract equation two from one में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो x minus three y is equal to minus ten, x minus two y is equal to ten. Subtract करेंगे तो माइनस प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा, माइनस का थ्री वाई प्लस का टू वाई माइनस का वाई माइनस का टेन माइनस का टेन क्या हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी। तो यहाँ पे वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, ट्वेंटी। अब एक्स की वैल्यू निकाल देंगे, <clears throat> put the value of y in equation second, x minus two y is equal to ten था मेरे पास, x minus two into y की वैल्यू क्या है ये मेरे पास twenty, x minus sorry x minus two y is equal to ten है, वाई की वैल्यू आई है ट्वेंटी, तो ten, x minus forty is equal to ten, x ten minus का फोर्टी प्लस का फोर्टी तो फिफ्टी, तो एक्स इज इक्वल टू मेरी क्या आ गई फिफ्टी। तो नूरी की एज क्या है मेरे पास फिफ्टी और सोनू की Y की वैल्यू कितनी है मेरे पास? ट्वेंटी तो ट्वेंटी ये मेरा आंसर है। यह बोला हुआ है ना कि नूरी एंड सोनू, नूरी की क्या है, मैंने एक्स माना था तो एक्स की वैल्यू मेरे पास फिफ्टी आ गई और सोनू की वाई माना तो वाई की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई है? ट्वेंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हमारे पास क्या है, the sum of digits of a two digit number is nine. वो बोल रहा है कोई भी मेरे पास टू डिजिट नंबर है उसका सम क्या है मेरे पास नाइन। टू डिजिट नंबर कुछ भी है, मान लो जैसे ये है मेरे पास एटी फाइव है, ये टू डिजिट नंबर है मेरे पास। इस दोनों का two digit, the sum of the digits of two digit, दो डिजिट है, एक प्लेस वैल्यू होती है, एक टेन टेंथ प्लेस पे होता है, ये होता है ना unit place, unit value and tenth place पे, ये दो चीज होती है ना। तो उसके बोले the sum of digits of two digit, sum of digits क्या है, मतलब एक्स एक डिजिट है वाई डिजिट है, उन दोनों का सम की वैल्यू क्या है मेरे पास नाइन है, तो x plus y is equal to मेरे पास आ गया nine. Also nine times this number is twice the number obtained by reversing the order of digits. Digits कैसे निकालते हैं कि देखो मान लो मेरे पास क्या है 85, 85 क्या है, कैसे निकालते हैं, ये 85 है तो ये यूनिट डिजिट होता है और ये टेंथ होता है, तो इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, eight into ten plus five ऐसे निकालते हैं ना, एटी प्लस फाइव। तो two digit number unit place वाले को क्या बोल दिया मैंने, मान लो यूनिट प्लेस वाले को मैंने एक्स मान लिया है और टेंथ यूनिट प्लेस वाले को मैंने मान लिया है वाई। तो इसकी इक्वेशन बनाऊंगी तो मैं कैसे, नंबर कैसे बनेगा ये कि क्या है, डिजिट एट यूनिट प्लेस पे क्या है, टू टू डिजिट नंबर बोला ना, तो यूनिट प्लेस पे कोई नंबर मान मैंने मान लिया वो एक्स है, ठीक है। टेंथ प्लेस पे क्या है मेरे पास, वाई है, तो नंबर कैसे बनेगा मेरे पास, टेन एक्स प्लस वाई, यही नंबर बनेगा, sorry ten y plus x, tenth पे वाई है ना, तो ten y plus ten eight है वो टेंथ प्लेस पे है, तो मैंने वाई मान लिया इसको into ten plus unit place पे मेरा क्या है फाइव, तो मैंने इसको एक्स मान लिया, तो टेन वाई प्लस एक्स, ये मेरी चीज़, ये चीज़ समझ आनी चाहिए बच्चों आपको, ये चीज़ है। अगर इसको मैं रिवर्स करूँगी <clears throat> तो टेन एक्स प्लस वाई आ जाएगा रिक्वायर्ड नंबर। तो ये बोल रहा है कि नाइन टाइम्स, ये क्या बोला है, नाइन टाइम्स दिस नंबर, यहाँ पे देखो nine times this number is, nine time करूंगी, ये नंबर है टेन वाई प्लस एक्स, इसको नाइन टाइम करूंगी, twice the number obtain by reversing order of digit, twice होगा अगर मैं इस ऑर्डर को रिवर्स कर दूं, रिवर्स मतलब 85 का कर दूं मैं 58, 58 कर दूंगी तो five into ten plus x हो जाएगा, एट हो जाएगा, 58 ऐसे बनेगा। तो 5 क्या है यहाँ पे मेरा एक्स, तो टेन एक्स प्लस एट क्या माना था मैंने इसको वाई, तो टेन एक्स प्लस वाई आ जाएगा मेरा।
ये चीज़ समझ आ गई तो बच्चों आगे क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। सबसे पहले देखो उसने क्वेश्चन में बोला क्या हुआ था, the sum of digits of two digit number is nine. The sum of digits, कोई भी दो डिजिट है उन दोनों का सम है वो कितना है मेरे पास नाइन, तो मैंने ले लिया x plus y is equal to nine. ये फर्स्ट इक्वेशन होगी मेरी, ठीक है। ये चीज़ सबको समझ आ गई होगी। प्रॉब्लम आती है सेकंड वाले में। ऑल्सो नाइन टाइम उसने बोला नाइन टाइम्स दिस नंबर, कोई भी नंबर है, नंबर कैसे बनते हैं, दो डिजिट है एटी फाइव, एक हमारा यूनिट प्लेस होता है, एक टेंथ प्लेस है, दो डिजिट में तो यही होगा ना। तो यूनिट प्लेस मेरा फाइव है और टेंथ प्लेस मेरा क्या है, एट है। तो इसको 85 को कैसे लिखूंगी, eight into ten plus five ऐसे ही बनेगा ना। तो मैंने एट को सपोज कर लिया y और फाइव को सपोज कर लिया मैंने x, तो इक्वेशन क्या बन गई मेरे, टेन वाई प्लस एक्स। ये मेरा एक क्या बन गया, एक नंबर बन गया। ये नंबर नाइन टाइम्स है इसके रिवर्स का, तो नाइन टाइम क्या होगा, ten y plus x, reverse क्या हो जाएगा इसका, टेन एक्स प्लस वाई, मतलब फिफ्टी एट हो जाएगा ना रिवर्स में, तो इसका टू टाइम्स है। तो यहाँ से इस इक्वेशन को सॉल्व करो, ninety y plus nine x is equal to twenty x plus two y, ठीक है। एक्स एक्स वाले एक साइड ले आओ, विदाउट एक्स वाले एक साइड ले आओ, minus two y twenty x minus nine x, तो eighty eight y is equal to eleven x, eleven x is equal to eighty eight y, तो x is equal to eighty eight upon में इलेवन वाई, इलेवन एट ज़ा x is equal to eight y. ये चीज़ आ गई मेरे पास। इसके बाद क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट, ये इक्वेशन आ गई मेरे पास सेकंड, सब्ट्रैक्ट करेंगे, subtract equation second from first, first में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो x plus y is equal to nine है, x is equal to x minus eight y कर लो, इज इक्वल टू जीरो हो गया। इसको ऐसे लिखेंगे तो ऐसे आ जाएगा ना, x minus eight y is equal to zero, तो ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस, तो nine y is equal to nine, ठीक है। Nine y is equal to nine, y is equal to nine upon nine, y की वैल्यू आ गई मेरे पास यहाँ से वन। तो क्या था, टेन वाई प्लस एक्स था, और एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास था, अब हमें पता है x is equal to eight y है, तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, एट इंटू वन, एट आ गया। नंबर क्या है मेरे पास, ten x, ten y plus x, ten y plus x की वैल्यू मैंने एट लिख दी यहाँ पे, ऐसे करो टेन वाई प्लस एक्स, तो टेन इंटू वाई की वैल्यू वन प्लस एक्स की वैल्यू क्या है एट, तो ten plus eight eighteen is my answer, ठीक है। ये एटीन मेरा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, फोर्थ पार्ट है इसका। Meena went to bank to withdraw rupees two thousand. Meena bank जाती है और वो दो हज़ार रुपये निकलवाती है। She ask cashier to give her rupees fifty and hundred notes only. वो कैशियर को बोलती है कि मुझे पचास और सौ के नोट चाहिए सिर्फ। Meena got twenty five notes in all. उसको टोटल वो कितने नोट्स देता है, ट्वेंटी फाइव, जिसमें पचास के भी इंक्लूड है और सौ के भी इंक्लूड है। Find how many notes of rupees fifty and rupees hundred she receive. तो मतलब वो उसको कितने रिसीव करती है कि पचास के कितने नोट है और सौ के कितने नोट है। तो हमारे पास total let number of notes क्या है मेरे पास, मान लो मीना रिसीव करती है, let number of rupees fifty notes Meena has received कितने हैं, एक्स। मीना पचास रुपए के एक्स नोट रिसीव करती है। Let number of rupees hundred notes Meena has received, और सौ रुपये के हमें मान लो वो वाई नोट रिसीव करती है। टोटल उसको कितने नोट रिसीव हुए हैं, उसने बोला कि ट्वेंटी फाइव टोटल नोट्स है, तो एक्स प्लस वाई मेरा क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव। मतलब उसके पास क्या है, एक्स पचास के नोट है एक्स और सौ के नोट है वाई, और टोटल नोट्स है उसके पास ट्वेंटी फाइव, तो x plus y is equal to twenty five ये चीज़ होगी। उसके बाद बोल रहा है कि एक नोट अगर पचास का है तो उसके पास टोटल कितने नोट्स है, एक्स नोट है, तो कितने होंगे, फिफ्टी एक्स हो गए, और सौ वाले कितने होंगे, हंड्रेड वाई। वो कितने हैं टोटल रुपीज, टू थाउजेंड रुपीज है वो, यही चीज़ है ना। तो अब इसको फिफ्टी से डिवाइड कर दो पूरी स्टेटमेंट को, थोड़ा इजीली सिंपल वे में आ जाएगा ना हमारा। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फिफ्टी, तो x plus two y is equal to आ गया मेरे पास फोर्टी। ये मेरे पास आ गई सेकंड स्टेटमेंट। तो क्या करूँगी मैं सिंपली, ये एक्स एक्स के वाले फॉर्म में है, फर्स्ट इक्वेशन में भी एक्स है, सेकंड में भी इक्वेशन में एक्स है, तो हमें किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई या डिवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Subtract equation second from first, तो x plus y is equal to twenty five, x plus two y is equal to forty, तो माइनस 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 कैंसिल हो जाएगा, माइनस का वाई माइनस का फिफ्टीन आएगा, y इज इक्वल टू क्या आ गया मेरे पास फिफ्टीन। तो x plus y is equal to twenty five, x plus fifteen is equal to twenty five, x is equal to twenty five minus fifteen, तो x इज इक्वल टू मेरे पास क्या आ गया टेन। तो इसके बाद इसका मतलब क्या है कि मीना रिसीव्ड ten notes of rupees fifty के टेन नोट्स रिसीव करती है और Meena received fifteen notes of rupees hundred के कितने करती है? फिफ्टीन और फिफ्टी के करती है टेन तो टोटल नोट उसके पास कितने हो जाएँगे? Twenty five twenty five notes हो गए ना उसके पास। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे पास? ये आई थिंक लास्ट क्वेश्चन है कि a lending library has fix charge for for first three days कोई भी एक लाइब्रेरी है, उसमें एक फिक्स चार्ज है फॉर फ़र्स्ट थ्री डेज़ तीन दिनों का and additional charge for each day the there after उसके बाद वो बोल रहा है कि अगर मान लो आपने एक बुक रख लिया, आपने दस दिन रख ली तो तीन दिन का तो उसका क्या है फिक्स चार्ज है कि तीन दिन में इतना चार्ज लगेगा। उसके बाद उसका एडिशनल चार्ज भी लगना लग जाएगा। मान लो आपने वन वीक रखी है सेवन डेज़ रखी है आपने तो तीन दिन का तो उसका फिक्स चार्ज होगा, लेकिन जो लास्ट वाले फोर डेज़ है उसका एडिशनल चार्ज भी होगा। सरी Sarita paid rupees twenty seven for a book kept for seven days. Sarita एक बुक परचेज करती है, वहाँ से मतलब लेती है, उसके लिए ट्वेंटी रुपीज़ ट्वेंटी सेवन पे करती है सात दिन रखने के लिए। While Susie paid rupees twenty one for the book she kept for five days. Susie क्या करती है, ट्वेंटी वन रुपीज़ पे करती है उसको पाँच दिन रखने के लिए। Find the fix charges and charges for each extra day. एक तो हमें उसका फिक्स चार्ज बताना है और चार्ज करना है उस एक्स्ट्रा डे में। मान लो let fixed charge, fix charge कितना है, थ्री डेज के लिए है, थ्री डेज के लिए मान लो है फिक्स चार्ज रुपीज़ एक्स रुपये लगते हैं, फिक्स चार्ज है वो कितने दिनों के लिए है, तीन दिनों के लिए x rupees. After three days, after three days additional charge कितना है, एडिशनल चार्ज पर डे का एडिशनल चार्ज मान लो रुपीज़ है वाई पर डे, ठीक है। तो मान लो सरिता ने क्या किया है, ट्वेंटी सेवन रुपीज़ पे किए हैं सेवन डेज के लिए। तो फर्स्ट मान लो देखो फर्स्ट थ्री डेज है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसने चार्ज किया, फिक्स चार्ज कितना है मेरे पास एक्स। लास्ट के कितने डेज बच गए हैं, four five six seven, four days और बच गए हैं, उसका चार्ज कितना कर रही है वो वाई। तो उसको टोटल कितना पे करना पड़ रहा है, ट्वेंटी सेवन। तो फर्स्ट के लिए तो एक्स हो गया, प्लस फोर डेज एक्स्ट्रा है ना, तीन दिनों के लिए तो उसने एक्स रुपीज चार्ज कर दिए, पर चार दिन एक्स्ट्रा भी तो रखी है ना, one two three four, four days extra रखी है, उसके लिए उसका चार्ज क्या हो जाएगा फोर वाई। एक दिन का चार्ज है उसका वाई, तो चार दिन का कितना हो जाएगा फोर वाई हो जाएगा।
X plus four Y total वो कितने अमाउंट पे करती है, रुपीज़ ट्वेंटी सेवन। तो नेक्स्ट वाले में क्या है, Susie paid twenty one rupees for kept five days. मान लो दूसरी सूसी है वो ट्वेंटी फाइव डेज रखती है, तो फाइव डेज रखती है तो फर्स्ट थ्री डेज का तो उसका चार्ज फिक्स है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड डेज का चार्ज है उसका एक्स रुपीज़। उसने कितने दिन और रखे हैं, दो दिन एक्स्ट्रा रखे हैं, टू डेज, तो टू डेज के लिए मतलब वन डे के लिए उसका चार्ज है वाई, तो टू डे के लिए उसका चार्ज क्या हो जाएगा टू वाई। तो x plus two Y is equal to rupees twenty one. तो ये मेरे पास इक्वेशन वन बच गई है, बन गई है, ये इक्वेशन मेरे पास टू बन गई है। तो subtract, subtract equation two from one. बच्चों ये चीज़ आपको समझ आनी चाहिए कि मैं क्या करवाना चाह रही हूँ कि फिक्स चार्ज है वो तीन दिनों के लिए है, मान लो एक्स रुपीज़ है, एडिशनल चार्ज जितने भी दिन होंगे उनके लिए वाई चार्जेस है, ठीक है। तो कोई एक सरिता है वो सात दिनों के लिए बुक लेकर रखती है, तो तीन दिनों के लिए उसका तो चार्ज फिक्स हो गया, एक्स रुपीज़ हो गया, लेकिन जो पीछे वाले चार दिन बचे हुए हैं उनका चार्ज भी एक दिन का चार्ज है वाई, तो चार दिन का कितना हो जाएगा फोर वाई, तो एक्स प्लस फोर वाई आ गया मेरे पास ट्वेंटी सेवन। ऐसे ही सूसी है वो फाइव डेज के लिए रखती है, तो फर्स्ट थ्री डेज के लिए तो उसका चार्ज हो गया एक्स, और जो पीछे वाले फाइव डेज में से थ्री का फिक्स हो गया, कितने बच के दिन, टू डेज बच गए, तो टू का टू वाई, तो x plus two Y is equal to आ गया twenty one. <coughs> Sorry, x plus four Y is equal to twenty seven, x plus two Y is equal to twenty one. Subtract करेंगे, minus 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 cancel out हो जाएगा, two Y is equal to six, Y is equal to six by two, two three ज़ा six, Y is equal to आ गया मेरे पास थ्री, ठीक है। Put the value of, put the value of y in equation one में, तो x इक्वेशन वन क्या है मेरे पास, x plus four Y twenty seven, तो x plus four into three is equal to twenty seven, x plus four three ज़ा twelve, twenty seven, x is equal to twenty seven minus twelve कितना बच जाएगा फाइव, फिफ्टीन। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास फिफ्टीन। तो यहाँ से क्या आ गई कि फिक्स चार्ज कितना है रुपीज़ फिफ्टीन और एडिशनल चार्ज फोर एक्स्ट्रा डे का क्या है, वाई की वैल्यू क्या है, वो वाई था ना, तो रुपीज़ थ्री, मतलब फिक्स चार्ज फिफ्टीन है मेरा और एडिशनल चार्ज मेरा है थ्री। ये हो गया हमारा आंसर। ये मेरी आई थिंक थर्ड, अ, कंप्लीट हो गई एक्सरसाइज। आप मेरी इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड Subscribe करें। Thank you.